Good morning आप सभी को। हम बात कर रहे थे first grade biology second paper के बारे में, जिसमें हमारी यूनिट चल रही है यूजी लेवल में यूनिट नंबर फोर, जिसमें हमने Algae है वो स्टार्ट कर रखी है। Algae के अंदर आज हम पढ़ने वाले हैं cell wall है Algae में किस प्रकार की होती है और उसमें thallus है, Algae में thallus है वो किस किस प्रकार का है वो पाया जाता है। आज इन सब के बारे में है वो हम जानकारी है वो लेंगे और कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक को है वो हम अंडरलाइन है वो करेंगे। आज का हमारा जो पहले जो टॉपिक है वो है cell wall कि Algae में जो cell wall है वो पाई जाती है। अधिकांश जो Algae है उसमें जो cell wall होती है वो होती है सेलुलोज की बनी हुई cell wall होती है। कैल्शियम कार्बोनेट की जो cell wall है वो पाई जाती किसमें है, एक तो कारा में है वो कैल्शियम कार्बोनेट की जो cell wall है वो पाई जाती है, और कारा के अलावा कुछ रेड Algae होते हैं उनमें ये सेल है वो कैल्शियम कार्बोनेट की है वो पाई जाती है। यानी कि अधिकांश जो Algae होते हैं, अगर हमें सीधा पूछा जाए कि Algae की cell wall होती है तो हम सीधा जवाब देंगे कि सेलुलोज की बनी हुई होती है। अगर हमें कारा स्पेशल पूछा जाए कि कारा की जो cell wall है वो कैसी होती है तो हम जवाब देंगे कि कैल्शियम कार्बोनेट की होती है। और कारा है इसे स्टोन वर्ट है वो भी कहा जाता है कारा को। सिलिका, सिलिका की जो cell wall होती है वो होती है क्रिप्सोफाइसी के जो सदस्य होते हैं उनमें पाई जाती है। ड्रेटोम्स में है ये जो सेल सिलिका की जो cell wall है वो प्रेजेंट होती है इसके अंदर। और पेक्टोज की जो cell wall है वो पाई जाती है स्पाइरोगायरा के अंदर है वो पेक्टोज की cell wall है वो प्रेजेंट होती है। पेक्टोज की cell wall है वो स्पाइरोगायरा में प्रेजेंट होती है। ये क्वेश्चन है वो केवीएस में है वो पूछा गया था कि पेक्टोज की जो cell wall स्पाइरोगायरा में है वो cell wall है वो किसकी बनी हुई होती है, तो हम जवाब देंगे कि पेक्टोज की है वो cell wall है वो बनी हुई होती है। अगली है म्यूरेमिक एसिड के अंदर है वो cell wall के अंदर कौन किस किस की Algae में पाई जाती है। एक तो बी जी ए यानी ब्लू ग्रीन Algae साइनोफाइसी में है वो म्यूरेमिक एसिड की cell wall पाई जाती है। और डायमिनो पिकोनिलिक जो एसिड से है ये पर ये जो प्राप्त होता है, ये प्राप्त होता है म्यूरामिक एसिड है, ये प्राप्त होता है। अधिकांश जो cell wall सेलुलोज की बनी होती है, कारा में पाई जाती है कैल्शियम कार्बोनेट की। इसके अलावा कुछ ग्री जो रेड Algae है उनमें पाई जाती है, सिलिका की पाई जाती है, क्रिप्सोफाइसिस के सदस्य में, स्पायरोगायरा में पाई जाती है पेक्टोज की, और म्यूरामिक जो एसिड है उसमें पाई जाती है ब्लू ग्रीन Algae में है ये cell wall है वो प्रेजेंट होती है। अगली है जो ब्राउन Algae में है, फिशोफाइसी के जो मेंबर्स है उनमें जो cell wall पाई जाती है वो पाई जाती है एल्गिनिक एसिड की है वो cell wall है, इनमें है वो प्रेजेंट होती है। किसकी? एल्गेनिक एसिड एल्जिनेट की जो cell wall है वो प्रेजेंट होती है फिशोफाइसी यानी कि ब्राउन Algae के अंदर है ये प्रेजेंट होती है। जो रोडोफाइसी के जो मेंबर्स हैं उनमें कौन कौन से जो सदस्य आते हैं वो आते हैं अगर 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 प्राप्त किससे होता है, जिलेडियम और ग्रिसेलेरिया से है ये अगर अगर है वो प्राप्त होता है। सीधा आईएमपी लगा लेना, ये सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर अगर किससे प्राप्त होता है, एक तो जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया से है ये प्राप्त होता है। अगला है कि कारेजेनिन है, इनसे क्या प्राप्त होता है, जो अगर अगर रोडोफाइसी है अगर अगर और काराजेनिन से ये होता है, वो जो अगर अगर तो प्राप्त होता है जिलेडियम और ग्रिसिलेरिया से प्राप्त होता है। जो काराजेनिन है ये कोनेड्रोपस जरीस मोनास से है ये प्राप्त होने वाला Algae होता है, इससे प्राप्त होता है। काराजेनिन है वो कोंड्रस जेरिस मोस से है ये प्राप्त होने वाला होता है। अगर अगर जेलेडियम और ग्रिसिलेरिया से प्राप्त होता है, दोनों ही पॉइंट है वो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, लेकिन जो ये अगर अगर वाला है ये एग्जाम में दो तीन एग्जाम में है ये पूछा गया है। Cell wall यूग्लिना और डायनोफ्लेजिलेट है, इनमें क्या होती है, एब्सेंट होती है। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि cell wall यूग्लिना में है वो cell wall एब्सेंट होती है, और जो डायनोफ्लेजिलेट्स है उनमें भी जो cell wall है वो कैसी होती है, वो होती है एब्सेंट उनमें भी। और cell wall के चारों ओर पेलिकल cell wall के स्थान पर प्रोटीन का आवरण है वो प्रेजेंट होता है। यूग्लिना यूग्लिना और डायनोफ्लैजिलेट हैं, इनमें cell wall एब्सेंट होती है और जो यूग्लिना होता है उनमें सेल जो मेम्ब्रेन है उसके चारों ओर जो पेलिकल cell wall के स्थान पर प्रोटीन का जो आवरण है वो प्रेजेंट होता है cell wall के स्थान पर। cell wall तो एब्सेंट होती है। इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इनमें यूग्लिना होता है, इसमें cell wall एब्सेंट होती है। डायनोफ्लैजिलेट में cell wall है वो एब्सेंट होती है। तो हमने जो cell wall है Algae की उसके बारे में है वो बात कर ली कि सबसे ज़्यादा है वो हमें ध्यान में रखने हैं। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि सेलुलोज की बनी हुई cell wall होती है, जो पेक्टोज स्पाइरोगायरा में पेक्टोज की बनी हुई होती है, ब्लू ग्रीन Algae में है वो म्यूरेमिक जो एसिड होता है उसकी बनी हुई cell wall है वो होती है। अगर अगर है वो किसका बना होता है, जिलेडियम और ग्रिसिलेरिया का है ये अगर अगर है वो बना हुआ होता है। फिर जो यूग्लिना डायनोफ्लैजिलेट में जो cell wall है वो होती है एब्सेंट। सेल मेम्ब्रेन के चारों ओर प्रोटीन का आवरण है वो प्रेजेंट होता है इसके अंदर, किसके, यूग्लिना के अंदर। अब हम बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ thallus के बारे में। जो यूग्लिना जो ये Algae है इसके अंदर जो thallus है वो किस किस प्रकार का होता है। जो thallus होता है Algae के अंदर वो होता है यूनिसेलुलर, क्लोनिकल, फिलामेंटस, स्फाइनोकोकस और पेरेनकाइमेटस प्रकार का ये thallus है वो पाया जाता है। यूनिसेलुलर टाइप का होता है, क्लोनिकल होता है, फिलामेंटस होता है, स्फोनिकोकस है वो होता है और पेरेनकाइमेटस जो ये होता है thallus है वो प्रेजेंट होता है thallus Algae के अंदर। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं यूनिसेलुलर Algae के बारे में। जो यूनिसेलुलर जो Algae है वो यूनिसेलुलर कितने टाइप की होती है, ये चार टाइप की होती है। Unicellular algae, unicellular motile, non motile, दूसरी है यूनिसेलुलर फ्लैजिलेटेड मोटाइल और तीसरी है यूनिसेलुलर राइजोपोडियल, चौथी है यूनिसेलुलर यूनिसेल्स फिलामेंटस। ये चार प्रकार की Algae है वो प्रेजेंट होती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूनिसेलुलर नॉन मोटाइल के अंदर है वो कौन कौन सी Algae आती है। एक आती है क्लोरेला, डायटम्स और क्लोरोकोकस, ये Algae है वो आई जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि यूनिसेलुलर नॉन मोटाइल का मतलब है कि इनमें जो फ्लैजिला है वो होते हैं एब्सेंट। इनमें जो फ्लैजिला होते हैं वो एब्सेंट होते हैं किस किस में, क्लोरेला और डायटम्स में जो फ्लैजिला है वो होते हैं एब्सेंट। क्लोरोकोकस जो ऊपर वाली जो होती है वो होती है एपिथिका और जो नीचे वाली होती है वो होती है हाइपोथिका।
डायटम्स और जो डायटम्स होते हैं उनमें जो cell wall के ऊपर एपिथिका और नीचे की तरफ हाइपोथिका, ये मैंने आपको बता दिया कि ऊपर की तरफ तो एपिथिका पाई जाती है और नीचे की तरफ जो पाया जाता है वो होता है हाइपोथिका। यानी कि क्लोरेला और डायटम्स होते हैं उनमें क्या एब्सेंट होता है, इनमें फ्लैजिला है वो एब्सेंट होता है इनके अंदर। अब हम जो यूनिसेलुलर Algae है उसके दूसरा टाइप है वो है यूनिसेलुलर फ्लैजिलेटेड मोटाइल। ये इसका दूसरा टाइप है यूनिसेलुलर फ्लैजिला फ्लैजिलेट मोटाइल, यानी कि फ्लैजिला है इसके अंदर है वो प्रेजेंट होते हैं। और क्लेमाइडोमोनास यूग्लिना है, ये इसके एग्जाम्पल है। कौन कौन से, क्लेमाइडोमोनास और जो यूग्लिना है वो इसके जो एग्जाम्पल है वो होते हैं इसके रेड Algae, रोडोफाइसी और साइनोफाइसी है, यानी फ्लैजिला है वो एब्सेंट हो प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर। यूनिसेलुलर फ्लैजिलेट मोटाइल के अंदर जो फ्लैजिला है वो प्रेजेंट होते हैं। और Chlamydomonas, Euglena, red algae, blue green algae, इन दो में नॉन मोटाइल स्टोर गैमेट्स है वो प्रेजेंट होते हैं। और मोटाइल स्ट्रक्चर है वो इसके अंदर क्या होती है, वो मोटाइल स्ट्रक्चर होती है वो इसके अंदर क्या होती है, वो एब्सेंट होती है। अब तक है वो हमने दो जो यूनिसेलुलर जो Algae है उनके बारे में है वो जान लिया। एक तो यूनिसेलुलर नॉन मोटाइल यानी कि फ्लैजिला एब्सेंट होते हैं और क्लोरेला डायटम्स है वो इसके एग्जाम्पल हो गए। और जो क्लोरोकोकस ऊपर की तरफ डायटम्स है होते हैं उनके ऊपर की तरफ पाई जाती है एपिथिका और नीचे की तरफ पाई जाती है हाइपोथिका। और फिर है हमने फ्लैजिलेटेड मोटाइल की बात की कि इनमें क्या होंगे, फ्लैजिला है वो प्रेजेंट होंगे और इनमें क्या क्या पाया जाएगा, यूग्लिना, क्लेमाइडोमोनास, रेड Algae और जो ब्लू ग्रीन Algae है वो प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर। अब हम जो इसका तीसरा टाइप है यूनिसेलुलर राइजोपोडियल है उसके बारे में बात करेंगे। यूनिसेलुलर जो राइजोपोडियल है इनमें क्या होता है कि cell wall है वो तो क्या होती है इनके अंदर एब्सेंट होती है cell wall और प्रोटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शंस है वो निकलते हैं। और ये जो प्रोटोप्लाज्मिक जो प्रोटेक्शन है वो इस टाइप के है वो होते हैं। और इनमें क्राइसोसेमिबा है वो क्राइसोसेमिबा है वो इसको है वो कहा जाता है। ये जो पार्ट होता है इनको क्या कहा जाता है, अमीबा है वो कहा जाता है। और इनमें क्या होता है, अमीबा के स्यूडोपोडिया के समान है वो ये स्ट्रक्चर होती है। किसके समान होती है, अमीबा का जो स्यूडोपोडिया होते हैं इनके समान है ये स्ट्रक्चर होती है। यानी यूनिसेलुलर राइजोपोडियल, इनमें क्या होता है कि cell wall होती है एब्सेंट और प्रोटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शंस है वो निकलते रहते हैं इनमें। अगला जो टाइप है वो है यूनिसेल्स फिलामेंटस। यूनिसेल्स फिलामेंटस है, इनमें क्या होता है, स्पाइरिकल फिलामेंट होते हैं और ये क्या होते हैं, स्पाइरिकल फिलामेंटस है वो होते हैं। और इसके जो एग्जाम्पल है वो है स्पाइरुलिना, सत्तर परसेंट प्रोटीन है वो पाई जाती है इनके अंदर। और क्या होता है कि प्लेनेरिया है वो इसका एग्जाम्पल है वो हो जाएगा स्पाइरुलिना और प्लेनेरिया है वो इसका एग्जाम्पल है वो हो जाएगा। एक टाइप है यूनिसेलुलर thallus है उसके बारे में है वो हमने पढ़ लिया। अब दूसरा जो टाइप है वो है क्लोनिकल, यानी क्लोनी के रूप में है वो इसके कितने टाइप होते हैं, वो इसके टाइप होते हैं चार। तो सबसे पहले है वो हम बात करने वाले हैं कि colonial with definite number size of cells, यानी साइज ऑफ सेल्स के आधार पर है जो क्लोनिकल है वो definite number size of cells के आधार पर। तो सबसे पहले सिनोबियम है वो आता है। इनमें क्या होता है कि कोशिकाओं की संख्या व आकार है वो होते हैं निश्चित। ये क्या होते हैं, कॉलोनी बनाकर है वो रहते हैं। जैसे वोल्वोक्स है वो कॉलोनी बनाकर है वो रहता है, वोल्वोक्स है वो कॉलोनी बनाकर है वो आराम से है वो रहता है। इसके जो एग्जाम्पल है, यानी कि जो ये जो एग्जाम्पल है वो हमें अच्छे से याद करने हैं कि सीनोबियम क्लोनिकल विथ कॉलोनी बनाकर रहते हैं, definite number size of cells के आधार पर। एक तो वोल्वोक्स आ गया, प्लेकिया का है वो इसमें प्रेजेंट, यानी वोल्वोक्स की जो कॉलोनी है, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि वोल्वोक्स की कॉलोनी में है कौन से जो प्लेकिया है वो प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम में पूछा भी गया है ये क्वेश्चन कि वोल्वोक्स की कॉलोनी में है वो प्लेंकिया है वो प्रेजेंट होते हैं इनमें। दूसरा एग्जाम्पल है पेंड्रोरिना और यूडोरिना, ये इसके एग्जाम्पल है वो हो जाएंगे। अगला जो है वो है वोल्वोक्स की कॉलोनी में प्लेंकिया है वो प्रेजेंट होते हैं, इस पर है वो हमें अंडरलाइन है वो करना है और आईएमपी भी है वो लगाना है। ये एग्जाम में है वो पूछा भी गया है और आगे आने वाले एग्जाम में है वो पूछा भी जा सकता है। अगला है कि क्लोनिक, कॉलोनी विदाउट Definite number of size of cells के आधार पर प्लेमेलॉइड कॉलोनी कोशिकाओं आकार की आकार व संख्या क्या होती है, वो संख्या होती है अनिश्चित। यानी इस प्रकार की जो कॉलोनी है प्लेमेलॉइड कॉलोनी, इनमें कोशिकाओं की संख्या कैसी होती है, अनिश्चित होती है। ये दो टाइप की होती है, एक होती है टेम्परेरी और दूसरी होती है परमानेंट, यानी अस्थाई और स्थायी। जो अस्थाई है वो है क्लेमाइडोमोनास, जो परमानेंट है वो है टेट्रास्पोरा एपेनोथिका। ये दो टाइप है, टेट्रास्पोरा और एपेनोथिका है, ये दो टाइप है वो होते हैं परमानेंट के। यानी अब तक है वो हमने देखा कि जो कॉलोनी है वो प्लेमेलॉइड कॉलोनी है वो दो टाइप के होते हैं, ये एक तो टेम्परेरी, दूसरी परमानेंट। टेम्परेरी होती है वो क्लेमाइडोमोनास, जो परमानेंट होती है वो टेट्रास्पोरा और एपेनोथिका है, वो दो टाइप की है वो कॉलोनी है ये होती है। और अगला इसका टाइप है वो है एम एमोइडल और राइजोपोडियल कॉलोनी, ये इसका तीसरा टाइप है। कौन कौन सा, एक अमोइडल और राइजोपोडियल जो कॉलोनी है इसका जो एग्जाम्पल है वो हो जाएगा क्रिसडाइस्पम, ये इसका एग्जाम्पल है वो हो जाएगा। इसमें जो कॉलोनी ये आपस में है वो सटे हुए होते हैं, ये सभी इसको कहते हैं एमेबॉइडल और राइजोपोडियल कॉलोनी। अगली जो कॉलोनी है वो आ जाएगी tree like colony. Tree like जो कॉलोनी है ये ट्री के आकार की है, ये कॉलोनी होती है, ट्री के आकार की कॉलोनी होती है, ये होती है क्राइसोडेन डेंड्रोन, यानी कि ट्री लाइक जो स्ट्रक्चर होती है इस पर है वो ये कॉलोनी बनाकर है, ये Algae है वो रहती है डेंड्रोइड कॉलोनी या ट्री लाइक जो कॉलोनी है इसको कौन सी कॉलोनी भी कहते हैं, ये होती है डेंड्रो डेंड्रोइड कॉलोनी है वो भी इसको कहते हैं। यानी कि दो टाइप है वो हमने पढ़ लिए। एक तो कौन सा टाइप था यूनिसेलुलर thallus, दूसरा टाइप है कॉलोनियल thallus. अब तीसरा टाइप की है वो हम बात करेंगे। तीसरा टाइप है फिलामेंटस फ्रॉम। जो फिलामेंटस फ्रॉम है यानी कि फिलामेंट्स है, ये दो टाइप के होते हैं, एक सिंपल अनब्रांच्ड, दूसरा है ब्रांच्ड। जो सिंपल अनब्रांच्ड है ये होते हैं तीन टाइप के, फ्री फ्लोटिंग, दूसरा अटैच टू सब सबस्ट्रेटियम, तीसरा टाइप है क्लोनिकल बीजीए। तीसरा टाइप होगा क्लोनिकल बीजीए, यानी तीन टाइप है वो होते हैं तीन टाइप है वो हो गए सिंपल अनब्रांच्ड कॉलोनी के। जो फ्री फ्लोटिंग जो कॉलोनी है, जो फ्री फ्लोटिंग फिलामेंटस फॉर्म है, ये स्वतंत्र रूप से तैरने वाले होते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है वो आ जाएगा स्पाइरोगायरा है, वो इसका एग्जाम्पल है वो हो जाएगा। और इसका जो टाइप है वो इस टाइप से होते हैं, ऊपर की तरफ एपिकल होता है और नीचे की तरफ है होल्ड फास्ट होता है। जो होल्ड फास्ट का जो कार्य है वो कई बार एग्जाम में है वो पूछा जाता है। होल्ड फास्ट का कार्य आईएमपी लगाकर है वो हमें अच्छे से नोट करना है कि जो होल्ड फास्ट होते हैं इसका जो जो कार्य है वो हो जाएगा। इनमें क्या होता है कि क्लोरोफिल तो एब्सेंट होता है, अगर क्लोरोफिल एब्सेंट होगा तो इसमें क्या होगा, फोटोसिंथेसिस, अब फोटोसिंथेसिस की जो क्रिया है वो अपने आप ही नहीं होगी। और ये कार्य क्या करता है, ये कार्य करता है फिलामेंटस को ठोस सतह होती है उससे चिपकाए रखने का कार्य है वो कौन करता है, वो करता है होल्ड फास्ट। दूसरा टाइप है वो अटैच टू सबस्ट्रेटियम, यानी ठोस सतह से चिपका हुआ रखता है। ये तो क्या था, स्वतंत्र रूप से तैरने वाला था, और ये क्या करता है कि ठोस सतह से है वो चिपका हुआ है वो रहता है। पहला जो इसका एग्जाम्पल है वो जाइ जाइगेनिमा यूलोथ्रिक्स और उडोगोनियम है। उडोगोनियम के है वो हमें अच्छे से आईएमपी लगा कर लिखना है कि उडोगोनियम है ये मॉर्फोलॉजिकल डाइमॉर्फिज्म इन thallus है वो होता है ये उडोगोनियम। अगला जो टाइप है वो है इसका क्लोनिकल। क्लोनिकल में है वो कौन कौन से जो Algae है वो आते हैं। एक तो आता है B G A blue green algae, Nostoc और एनाबेना, यानी कि हमें तीनों एग्जाम्पल है वो ध्यान में रखने हैं कि क्लोनिकल है वो फिलामेंटस फॉर्म में क्लोनिकल है, उसके जो एग्जाम्पल है वो है ब्लू ग्रीन Algae, नॉनस्टॉक और एनाबेना है वो आते हैं जो अटैच टू सबस्ट्रियम ठोस सतह से चिपके हुए में आते हैं। जाइगेनिमा, यूलोथ्रिकस और उडोगोनियम है वो हमें अच्छे से है वो याद रखने हैं। जो एपी, जो होल्ड फास्ट का कार्य क्या है, इसके अंदर क्या होगा, जो क्लोरोफिल एब्सेंट होगा तो फोटोसिंथेसिस है वो नहीं होगा। और फिलामेंटस, और ये कार्य क्या करता है, ये फिलामेंटस को ठोस सतह होती है उससे चिपकाए रखने का कार्य है वो ये करता है। अगला जो दूसरा इसका टाइप है वो है ब्रांच्ड। ब्रांच्ड है ये भी दो टाइप का होता है, एक होता है फॉल्स ब्रांच, दूसरा जो ब्रांच होता है वो होता है ट्रू ब्रांच। जो फॉल्स ब्रांच्ड होता है उसका जो एग्जाम्पल है वो हो जाएगा स्काइटोनेमा। स्काइटोनेमा है वो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। जो ट्रू ब्रांच है इसके तीन एग्जाम्पल है, एक सिंपल, हेटेरोथ्रिकस और स्यूडो पेरेनकाइमेटस। जो हेटेरो थ्रिकस होता है, इसका एग्जाम्पल है वो हो जाएगा thallus. सिंपल में हमें सीधा से एग्जाम्पल है वो ही ध्यान रखना है। क्लेडोफोरा है वो इसका एग्जाम्पल होगा हो जाएगा। जो हिटेरोट्राइकस है इसका जो एग्जाम्पल है वो हो जाएगा thallus, इसका एग्जाम्पल है वो हो जाएगा। अब thallus में है वो जो thallus होता है वो होता है दो टाइप का, कौन कौन सा, इरेक्ट और हॉरिजॉन्टल। इरेक्ट और हॉरिजन हॉरिजॉन्टल एक हो, हो जाएगा कोलियो को कोलियोकीट है वो हमें अच्छे से ध्यान में रखना है कि कोलियोकीट से है वो बार बार है जो क्वेश्चन है वो पूछा जाता है कि कोलियोकीट है वो किस प्रकार का है, तो हम जवाब देंगे कि ये ये ब्रांच्ड होता है और फिलामेंटस फॉर्म में है ये प्रेजेंट होता है। कोलियोकीट, फ्रिस्चेला फ्रिस्चेला और एक्टोकार्पस। एक्टोकार्पस में कौन कौन से आते हैं, एक आता है ओका, हेटेरोथेलिक, ट्राइकोथेलिक और आइसोगेमी है वो आते हैं इसके अंदर। अगला जो है वो है स्यूडो पेरेनकाइमेटस। स्यूडो पेरेनकाइमेटस में है वो कौन कौन से आ जाएँगे, एक आ जाएगा बेंथ्रेकोस्पेरम, दूसरा आ जाएगा बेंथ्रेकोस्पेरम, दूसरा आ जाएगा पोलिस्फोनिया, एक तो आ जाएगा बेंथ्रोकोस्पेरिमम, दूसरा पोलिस्फोनिया। दोनों क्या होते हैं, ये दोनों ही रेड Algae है। अब जो अगला जो टाइप है thallus का वो है साइफोनेशियम, यानी इसके अंदर क्या होता है, ये फिलामेंटस होता है, फिलामेंटस होता है, ब्रांच्ड होता है, सिनोसिटिक होता है, ये सिनोसिटिक है। इसमें क्या होता है कि जो मल्टी न्यूक्लिएट प्लांट है वो ये होता है, मल्टी न्यूक्लिएट प्लांट सेल होती है। और जो इसमें जो जेंथोफाइसी है, जेंथोफाइसी क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल ई है वो इसमें है, वो जेंथोफाइसी में है, ये क्लोरोफिल है वो प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर। वाउचेरिया और जो बोट्रेडियम और गोनाइरोसीरास्टेज है इसके अंदर है ये प्रेजेंट होता है। जो वाउचेरिया है इसको आईएमपी लगाकर है वो हमें नोट करना है। वाउचेरिया से संबंधित जो क्वेश्चन है वो बार बार एग्जाम में है वो पूछे जाते हैं, तो वाउचेरिया है वो हमें अच्छे से वो ध्यान में रखना है। एक कारा, वाउचेरिया, यूलोथ्रिकस और उडोगोनियम, इन जो चार पांच जो Algae हैं इनसे क्वेश्चन है वो हर बार एग्जाम में पूछा जाएगा और आगे भी है वो पूछा जाएगा। अगला जो टाइप है वो है इसका पेरेनकाइमेटस। पेरेनकाइमेटस है, इसके अंदर जो thallus होता है वो चपटा होता है, लीफ लाइक होता है, इस टाइप से जो thallus है वो होता है। इनकी जो सेल्स होते हैं जो होती है वो इस टाइप से है वो होती है।
फियोफाइसी और ब्राउन Algae है वो इसकी एग्जाम्पल है वो हो जाएंगे। ये हो जाएगा सारगेशम और लेमिनेरिया डाई डाई डिक्टियोटा और फिकस सारगेशम, ये इसकी एग्जाम्पल है वो हो जाएंगे। और लेमिनेरिया है इसमें क्या होता है कि स्लाइव ट्यूब चलने के समान कोशिकाएं हैं वो इसके अंदर क्या होती है वो होती है प्रेजेंट होती है लेमिनेरिया के अंदर। इसके अंदर जो पेरेन्काइमेटस है इसके अंदर हमें लेमिनेरिया है वो हमें अच्छे से है वो ध्यान में रखना है, याद रखना है। तो आज है वो हमने जो thallus और जो इसकी cell wall है इसके बारे में है वो हमने जानकारी है वो प्राप्त की। कल हम जो इसकी स्ट्रक्चर है Algae ki cell Stracture है वो किस टाइप की होती है उसके बारे में है वो जानकारी है वो लेंगे। धन्यवाद।